सत श्री अकाल जी, नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। फिर से स्वागत है आप सबका हमारे channel SS builders group के ऊपर। दोस्तों मैं शरणजीत सिंह आज आपके लेके आया हूँ थर्टी बाई सिक्सटी साइज़ के अंदर 200 गज में four plus one B H K concept. और ये जो कॉन्सेप्ट हमारा रहने वाला है sector 125 Sunny enclave की लोकेशन के अंदर रहेगा और नॉर्थ ईस्ट फेसिंग के अंदर रहने वाला Duplex हाउस है, सेक्टर 125 सनी इनक्लेव, तीस बाई साठ साइज़ के अंदर 200 गज में बिल्टअप हाउस है, four plus one B H K में और काफ़ी प्राइम लोकेशन के ऊपर रहने वाला है। घर की कनेक्टिविटी बहुत ईजी है। देखिए सामने जो रोड रहने वाली है थर्टी फीट की रोड घर के बिल्कुल सामने है और कनेक्टिविटी मेन जो यहाँ पे एंट्रेंस आप देख रहे हो, सामने की जो रोड दिख रही है आपको सौ फीट की रोड से सीधी डायरेक्ट एंट्री इस हमारी प्रॉपर्टी की रहने वाली है। घर के बिल्कुल वॉकिंग डिस्टेंस पे गुरुद्वारा साहब है और वॉकिंग डिस्टेंस पे ही मार्केट है, टेम्पल्स हैं, स्कूल्स है और सारी कम्युनिटी यहाँ पे डेवलप एरिया के अंदर आपको मिलने वाली है। जो खाली प्लॉट्स देख रहे हो 500 गज के साइज़ के अंदर हैं और सामने एक बहुत ही शानदार ब्यूटीफुल मार्केट है, ग्रीन मार्केट भी यहाँ पे वेजिटेबल्स की वॉकिंग डिस्टेंस पे रहने वाली है। देखिए दोस्तों फ्री होल्ड प्रॉपर्टी है, किसी भी बैंक से लोन करा सकते हो, रजिस्ट्रियाँ यहाँ पे वर्किंग हैं। मॉडर्न एलिवेशन के साथ आपको थर्टी बाई सिक्सटी साइज़ के अंदर देखिए स्क्वायर जिसके अंदर आपको मिलने वाला है वर्क और डिज़ाइनर शीट्स यहाँ पे प्रॉपर आपको फ्रंट एलिवेशन पे मिलने वाला है। यूनिक एलिवेशन के साथ थर्टी बाई सिक्सटी साइज़ के अंदर four plus one B H K concept sector one twenty five Sunny enclave के अंदर रहने वाला है। पूरा ही फ्रंट एलिवेशन काफ़ी अच्छे तरीके से मॉडर्न डिज़ाइन किया गया है, मॉडर्न तरीके से डिज़ाइन किया गया है। पार्किंग काफ़ी खुली डुली आपको मिल जाती है। घर के बिल्कुल सामने एक बड़ी एसयूवी गाड़ी पार्क कर सकते हो। स्टेनलेस स्टील की रेलिंग के साथ आपको यहाँ पे मेन एंट्रेंस का गेट मिलने वाला है। घर के बिल्कुल सामने देखिए एक बड़ी एसयूवी गाड़ी आप यहाँ पे पार्क कर सकते हो। प्रॉपर ग्रेनाइट मार्बल का यूज़ पार्किंग के अंदर किया गया है और दो गाड़ियाँ आप बिल्कुल घर के अंदर पार्क कर सकते हो। तो बिल्टअप प्रॉपर्टी है ये, रेडी टू मूव है। हमारे पास try City में प्लॉट्स, फ्लैट्स और फ्लोर्स अवेलेबल हैं। अगर आप कहीं पे भी try City चंडीगढ़ Mohali में प्लान कर रहे हो तो दोस्तों स्क्रीन पे दिए गए नंबर से कांटेक्ट कीजिए। अगर आप हमारे इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि हमारे पास try City में काफ़ी सारी बजट प्रॉपर्टीज़ आपको मिलने वाले हैं। देखिए दोस्तों नीच का यहाँ पे आपको वर्क मिलने वाला है और साथ में फैंसी लाइटिंग, एल कॉर्नर की विंडो मिलने वाली है, जिससे नेचुरल लाइट ड्राइंग रूम के अंदर काफ़ी अच्छी दोस्तों आपको मिलने वाली है। पार्किंग के एरिया के अंदर भी प्रॉपर डाउन फॉल सीलिंग का वर्क रहने वाला है और फ्रंट एलिवेशन पे भी प्रॉपर लाइटिंग के साथ आपको टाइल्स का वर्क मिलने वाला है। यहाँ पे आप अपना एक्स्ट्रा सामान स्टोर कर सकते हो, जैसे कार वॉशिंग के रिलेटेड या फिर आपका गैस सिलेंडर का यहाँ पे प्रोविज़न आ गया है जो किचन सामने आपको मिल रही है। यहाँ पे आप अपना सिलेंडर स्टोर कर सकते हो और छोटा मोटा गार्डनिंग के लिए जो भी आप सामान यूज़ करते हो यहाँ पे आप आराम से स्टोर कर सकते हो। देखिए दोस्तों, ये हमारी मेन एंट्रेंस आ गई। यहाँ पे मैस डोर मिलता है एक आपको जाली वाले यहाँ पे डिज़ाइनर, और साथ में मिलेगा आपको मेन डोर दिलों वाला, प्रॉपर दिले बने हुए हैं, टीक वुड यूज़ की गई है। पूरी डिटेल इस घर की यहाँ पे मेंशन की गई है, कौन सा मटेरियल यूज़ किया गया और कौन से इस घर के अंदर फीचर्स, एक्स्ट्रा फीचर्स हम लोग लेके चले हैं। देखिए दोस्तों, पूरे मेन डोर के अंदर दिले आपको मिलने वाले हैं, कोटेड लॉक मिलने वाला है और काफ़ी खूबसूरत तरीके से डिज़ाइन किया गया मेन डोर। एंटर करते ही राइट हैंड साइड पे आपको खूबसूरत काफ़ी खुला डुला ड्राइंग रूम मिलता जाता है। और ये रहेगी हमारी मेन एंट्री यहाँ से घर की। एंटर करते ही लेफ्ट हैंड की जो लंबी वॉल आपको मिलती है, यहाँ पे भी जो कटआउट वॉल्स के अंदर दिए गए हैं, नीच का वर्क जो आपको मिलने वाला है, काफ़ी अच्छी डिज़ाइनिंग मिलने वाली है यहाँ पे आपको। और मेन डोर के दोनों साइड आपको वुडन का वर्क काफ़ी अच्छा मिलने वाला है, इन साइड से भी और आउट साइड से भी, अंदर से भी और बाहर से भी। ड्राइंग रूम काफ़ी खुला डुला है दोस्तों, काफ़ी spaces drawing room. Drawing room के अंदर भी वुडन का पार्टीशन आपको मिलने वाला है। एल कॉर्नर प्रॉपर विंडो, यहाँ पे बड़ी एल कॉर्नर विंडो मिलने वाली है, जिससे नेचुरल लाइट पूरे ड्राइंग रूम के अंदर आप देख सकते हो। और वुडन का पार्टीशन भी H D M M D F के साथ, एम डी एफ की जाली के साथ काफ़ी अच्छे तरीके से डिज़ाइन किया गया है। खूबसूरत वीनियर का और टीक प्लाई का यूज़ किया गया है यहाँ पे। पूरे घर में जो फ्लोरिंग रहने वाली है 32 इंच बाई 64 इंच की आपको फ्लोरिंग टाइल्स मिलने वाली हैं। और 12 सीटर सोफे की सीटिंग आराम से आपके ड्राइंग रूम में यहाँ पे बनती है दोस्तों। कुछ काम वॉलपेपर और वाइट वॉश के पेंडिंग है। अगर आप इस घर को बाय करते हो तो हम लोग आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग आज इस स्टेज पे दे सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, अंदर से स्टेयर्स है, स्टेयर भी प्रॉपर वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्लॉक वाइज हम लोग लेके चले हैं। और स्टेनलेस स्टील की रेलिंग का काम थोड़ा सा पेंडिंग है। ये लॉबी आ गई हमारी, फैमिली लॉन्च इसको हम लोग कह सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हो आप एलईडी पैनल का हम लोग प्रोविज़न लेके चले हैं। और वुडन का प्रॉपर पार्टीशन, यहाँ पे ग्लास का वर्क अभी आपको मिलने वाला है।
टुकड़ी वर्क के साथ। और सामने देख सकते हो आप यहाँ पे हम लोग एक वेंटी का प्रोविज़न और पूरा कंट्रोल जितने भी सीसीटीवी कैमरास घर के अंदर मिलने वाले हैं आपको, सारे का कंट्रोल स्टेयर्स के नीचे हम लोग लेके चले हैं। एक लंबी वॉल है जो स्टेयर्स के साथ है, प्रॉपर कटआउट वहाँ पे देख सकते हो आप रूफ टॉप से। और वीनियर के साथ टीक प्लाई का यूज़ किया गया है, जितने भी नीच का वर्क आप देख रहे हो। किचन के बिल्कुल सामने डाइनिंग एरिया आ गया दोस्तों। डाइनिंग एरिया में भी देखोगे आप तो प्रॉपर आपको यहाँ पे क्रॉकरी यूनिट डिज़ाइनिंग के साथ हम लोग लेके चले हैं। अगर आप अपना यहाँ पे छोटा मोटा सामान स्टोर करना चाहते हो तो आराम से स्टोर कर सकते हो। मॉडर्न किचन मिलने वाला है आपको वाइट और क्रीम शेड्स के अंदर। सॉफ्ट क्लोज ड्रॉर्स रहने वाले हैं यहाँ पे सारे हमारे। और टॉप जो किचन का बॉटम रहने वाला है हमारा, ग्रेनाइट का मार्बल ड्यूल सिंक मिलने वाला है आपको। टॉलर यूनिट यहाँ पे रहेगा हमारा। माइक्रोवेव ओटीजी का प्रोविज़न ऑलरेडी हम लोग यहाँ पे लेके चले हैं। तो देखिए दोस्तों, काफ़ी खुला डुला फ्रिज, काफ़ी खुला डुला किचन, डबल डोर का फ्रिज का प्रोविज़न भी आपको यहाँ पे रेफ्रिजरेटर का देख सकते हो, लेके चले हैं हम लोग। सामने एक बड़ी विंडो है जिससे आप बाहर का व्यू देख सकते हो। वेंटिलेशन का भी प्रॉपर यहाँ पे ध्यान रख के डिज़ाइन किया गया यहाँ पे एक विंडो को। काफ़ी खुली डुली किचन, किचन के बिल्कुल सामने डाइनिंग एरिया और डाइनिंग एरिया के बिल्कुल सामने लॉबी का एरिया। दो बेडरूम, दो वॉशरूम ग्राउंड फ्लोर पे हम लोग आपको देने वाले हैं। देखिए टीक प्लाई का कितनी स्मार्ट डिज़ाइनिंग के साथ यहाँ पे यूज़ किया गया डाउन फॉल सीलिंग के अंदर भी। देखिए दोस्तों, फर्स्ट बेडरूम आ गया ग्राउंड फ्लोर पे हमारा। स्लाइडिंग यहाँ पे आपको कबर्ड्स मिलने वाले हैं ड्रेसिंग एरिया के साथ। और स्मार्ट लुकिंग यहाँ पे हमारी ड्रेसिंग एरिया में आपको स्टोरेज मिल जाती है। और फुल हाइट ही कबर्ड्स रहेंगे हमारे। बेड बैक वॉल जो है यहाँ पे वॉलपेपर और फैंसी लाइटिंग का काम अभी पेंडिंग है। तो दोस्तों वॉशरूम इस बेडरूम के साथ अटैच्ड रहने वाला है हमारा। और ये रहेगा हमारा यहाँ पे cupboards, full height sliding cupboards आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। और देखिए स्टोन लुक के अंदर आपको ये जो कंट्रास्ट मिलेगा, कबर्ड्स की खूबसूरती को और भी चार चाँद लगा रहा है। और सामने देख सकते हो एक वुडन का एलईडी पैनल आपको मिल रहा है दोस्तों। काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइन इस एलईडी पैनल का। और बैक बैकयार्ड बेड़े की भी इसी बेडरूम के साथ कनेक्टिविटी रहेगी। और ये रहेगा हमारा कि वॉशरूम।
काफ़ी खुला डुला वॉशरूम, दो बाई चार की प्रीमियम टाइल्स यूज़ की गई हैं वॉशरूम के अंदर भी, और काफ़ी अच्छा डिज़ाइन देख सकते हो आप। और ये डिज़ाइनर शीट ग्रूव के डिज़ाइन के अंदर यूज़ की गई है। वॉल हैंगिंग टॉयलेट शीट्स आएंगी यहाँ पे, थ्री वे डिवाइडर यहाँ पे लगे हुए हैं ऑलरेडी, वेंटी का भी सारा प्रोविज़न ऑलरेडी यहाँ पे पहले से इंस्टॉल है। ये आ गया हमारा बैकयार्ड बेड़ा। इस बेडरूम से हमारी बैकयार्ड बेड़े की कनेक्टिविटी रहेगी। मैश डोर प्रॉपर आपको मिलने वाला है यहाँ पे। और जो बैक वॉल्स जितनी भी हमारी बैकयार्ड बेड़े की रहेंगी, प्रॉपर टाइल्स का यूज़ किया गया यहाँ पे कि फ्यूचर में जैसे आप वॉशिंग पर्पज़ से इस एरिया को यूज़ करते हो, गंदा हो जाता है तो ईज़िली टाइल को वॉश करके यहाँ इस एरिया को क्लीन कर सकते हो। और फ्यूचर में अगर सोरा सलाब भी कभी आता है इस वॉल्स के ऊपर तो आपको टाइल्स पहले ही मिल रही हैं, वो प्रॉपर कवर कर लेती हैं छोटे मोटे जो कमी पेशी रह जाती है कभी घर में। और ये आ जाता है हमारा सेकंड बेडरूम जो ग्राउंड फ्लोर पे ही रहने वाला है। दो बेडरूम दो वॉशरूम ग्राउंड फ्लोर के ऊपर है। तो देखिए दोस्तों कितना प्यारा यहाँ पे आपको डाउन फॉल सीलिंग का वर्क मिलने वाला है पतंग चाल स्टाइल के अंदर। डिज़ाइनिंग जो डाउन फॉल सीलिंग की है पतंग चाल के अंदर रहने वाली है हमारी। और ये रहेंगे हमारे कबर्ड्स, फुल हाइट कबर्ड्स हैं। जितना भी यहाँ पे कबर्ड्स का और किचन का वर्क देख रहे हो आप, सारे एच डी एम आर के अंदर डिज़ाइन यूज़ किया गया है। एच डी एम की क्वालिटी, एच डी एम आर की क्वालिटी थोड़ी हैवी रहती है नॉर्मल प्लाईवुड से, क्योंकि इसमें ना ही कभी दीमक लगता है, ना ही कभी ये पानी से या फिर किसी और चीज़ से, मॉइस्चर से इसमें कभी प्रॉब्लम आती है। काफ़ी अच्छा खूबसूरत ड्रेसिंग एरिया का डिज़ाइन, कबर्ड्स का भी काफ़ी अच्छा डिज़ाइन आपने देख लिया है। और एलईडी पैनल्स जो इस बेडरूम में वो भी काफ़ी खूबसूरत तरीके से डिज़ाइन किया गया है। और जो अटैच्ड वॉशरूम रहने वाला, देखिए दोस्तों कितना खुला डुला आपको इस बेडरूम में डिज़ाइनर वॉशरूम मिलने वाला है। प्रॉपर कोप लाइट्स का प्रोविज़न वॉशरूम के डाउनफॉल सीलिंग के अंदर भी और ग्रे शेड्स के अंदर वॉल टाइल्स रहने वाली है हमारी। तो काफ़ी खुला डुला वॉशरूम आपको यहाँ पे ग्राउंड फ्लोर में दो बेडरूम के साथ मिलने वाला है। तो दोस्तों अब हम लोग जा रहे हैं स्टेयर से फर्स्ट फ्लोर की ओर। देखिए स्टेयर्स के नीचे भी मास्टर स्टोरेज हमारी छोटी सी स्टोरेज बनी हुई है और प्रॉपर डाउनफॉल सीलिंग का वर्क देखो इस एरिया के अंदर भी आपको मिलने वाला है। और चार इंच का स्टेप, काफ़ी कंफर्टेबल स्टेप जो रहता है टेक्निकल, अगर आपको नॉलेज है कंस्ट्रक्शन की तो थोड़ा सा आइडिया आपको मिल जाएगा। अगर ये स्टेप कंफर्टेबल हो तो कभी भी आपके नीज़ में, गोडों में प्रॉब्लम नहीं आती। ईजीली कोई भी बुजुर्ग या बच्चा स्टेयर से फर्स्ट फ्लोर की ओर जा सकता है। और ये आ गया हमारा पूजा रूम।
जो फर्स्ट फ्लोर पे रहने वाला है। ऑब्वियसली है, जिस घर में भगवान का प्रवेश होता है, भगवान जी जिस घर में निवास करते हैं, वो हमेशा हर किसी के लिए बेनिफिट्स रहता है जो इसको घर को बाय करेगा। और कृष्ण जी का देखोगे आप, ये जो साइन है, भगवान जी का साइन आपको हम लोग यहाँ पे एच डी एम आर के अंदर, डिज़ाइन के अंदर दे रहे हैं। प्रॉपर काफ़ी अच्छी लाइटिंग, काफ़ी खुला डुला पूजा रूम, और पूजा रूम के साथ देख सकते हो आप कितना अच्छा यहाँ पे वुडन का डिज़ाइन किया गया है। और फ्लोरिंग यहाँ पे भी 32 इंच बाई 64 इंच आपको फर्स्ट फ्लोर पे भी टाइल्स मिलने वाले, प्रीमियम टाइल्स। पूजा रूम के साथ ही आपको यहाँ पे एक छोटी सी पेंट्री रहने वाली है। दो बेडरूम, दो वॉशरूम फर्स्ट फ्लोर पे आपको मिलने वाले हैं। लॉबी का एरिया देखो कितना खुला डुला है। अब मैं लेके जा रहा हूँ आपको थर्ड बेडरूम की ओर, जो फर्स्ट फ्लोर पे रहेगा हमारा। अभी फिनिशिंग का काम पेंडिंग है दोस्तों, इसलिए थोड़ा बहुत सामान बिखरा हुआ है। अगर वीडियो में हम लोग कुछ आपको बता नहीं पाते या कुछ एक्सप्लेन नहीं कर पाते तो प्लीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, आप हमें कॉल करके कोई इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हो तो हमारे से इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। और ये रहेगा हमारा थर्ड बेडरूम फर्स्ट फ्लोर के ऊपर, कितना खुला डुला आपको ये बेडरूम मिल रहा है। और फ्रंट बालकनी भी इसी बेडरूम के साथ हमारी अटैच्ड रहने वाली है दोस्तों। मास्टर बेडरूम कह सकते हैं फर्स्ट फ्लोर का हम लोग। और इसी बेडरूम के साथ हमारी फर्स्ट फ्लोर की बालकनी अटैच्ड फ्रंट बालकनी रहेगी। और देखिए कितना खुला डुला आपको ये क्लोजेट मिलता है यहाँ पे, और जितना मर्जी आप यहाँ पे सामान स्टोर कर सकते हो। स्लाइडिंग कबर्ड्स यहाँ पे ड्रेसिंग एरिया के साथ आपको मिलते हैं। अटैच्ड वॉशरूम भी रहेगा यहाँ पे। एच डी एम आर के साथ ही डिज़ाइन किए गए हैं पूरे एल ई डी पैनल्स और कबर्ड्स और किचन्स, जितने भी यहाँ पे वुडन का वर्क मिलने वाला है आपको। और ये रहेगा हमारा वॉशरूम अटैच्ड इस बेडरूम के साथ भी। यहाँ पे आप अपना शावर का एरिया देख सकते हो, वॉल हैंगिंग टॉयलेट शीट्स आ गई हमारी यहाँ पे, और टब ऑलरेडी हम लोग यहाँ पे आपको इंस्टॉल करके दे रहे हैं दोस्तों। और ये आ गया हमारा फोर्थ बेडरूम, जो बैकयार्ड बेड़े के साथ कनेक्ट रहेगा। वॉशरूम इस बेडरूम के साथ भी हमारा अटैच रहेगा। तो काफ़ी खुला डुला ये वा-, वॉशरूम हम, बेडरूम हमारा खूबसूरत डिज़ाइनिंग के साथ यहाँ पे कबर्ड्स आपको मिलने वाले हैं स्लाइडिंग ड्रेसिंग एरिया के साथ। और इसी शेड्स के अंदर आपको सेम शेड्स के अंदर एलईडी पैनल का डिज़ाइनिंग आपको मिलने वाला है। बेड वर्क वॉल का जितने भी अभी तक के आपने बेडरूम देखे हैं, वॉलपेपर का काम अभी पेंडिंग है। अगर आप इस घर को बाय करते हो तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, प्लीज़ जितना जल्दी हो सकता है हमारे से कांटेक्ट कीजिए। जितना भी वॉलपेपर्स का काम पेंडिंग है वो हम लोग आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग दे सकते हैं। कोई फैंसी लाइटिंग का काम पेंडिंग है वो हम लोग आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग दे सकते हैं। बेसिकली दोस्तों हम लोग बिल्डर हैं, try City चंडीगढ़ Mohali में इंडिपेंडेंट घर बना के सेल करते हैं। अगर आपकी किसी भी तरह की कोई रिक्वायरमेंट है तो हमारे से कांटेक्ट कीजिए। हम लोग ग्राउंड लेवल से आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग अपने प्लॉट्स के ऊपर घर बना के दे सकते हैं। और ये रहेगा हमारा अटैच्ड वॉशरूम, डिज़ाइनर वॉशरूम। देखिए मैट फिनिशिंग के अंदर आपको मिलने वाला है। काफ़ी खुला डुला आठ फुट बाय आठ फुट साइज़ के अंदर ये वॉशरूम आपको इस बेडरूम के साथ अटैच मिलने वाला है दोस्तों। और बैकयार्ड बेड़े की भी इसी बेडरूम के साथ हमारी कनेक्टिविटी रहने वाली है। और एक कनेक्टिविटी और रहेगी हमारी बैकयार्ड बेड़े की, ये रहेगी बैकयार्ड बेड़े की कनेक्टिविटी। और यहीं से जाते हैं हम लोग फर्स्ट फ्लोर की ओर। अब हम लोग फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर की ओर, सेकंड फ्लोर पे आ गए हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे एक आपको खुला डुला बेडरूम और वॉशरूम मिलता है। नॉर्मल रूफ टॉप के ऊपर आपको रफ टाइप में टाइल मिलती है, मगर यहाँ पे हमने दो बाई दो की मैट फिनिशिंग के अंदर आपको टाइल दिया ग्रूव फिनिशिंग के साथ। और एक बेडरूम और एक वॉशरूम आपको सेकंड फ्लोर के ऊपर मिल रहा है। तो ऑलमोस्ट ये हमारे जाते हैं four plus one B H K. इस बेडरूम को आप अपने सर्वेंट के लिए या फिर अपने ड्राइवर के लिए वो यूज़ कर सकते हो, जैसी भी आपकी किस रिक्वायरमेंट होगी। तो दोस्तों जितने भी स्प्लिट एसीज हैं या फिर ड्रेन के आउटलेट हैं वो सारे ही इस तरीके से डिज़ाइन किए गए, कहीं पे भी कोई आपकी जो स्पेस है वो वेस्ट ना जाए। और देख सकते हो आप इसके इस फ्लोर के ऊपर भी अगर आप कंस्ट्रक्शन करना चाहते हो तो सारे ही प्रोविज़न इस फ्लोर के ऊपर ले भी लेके चले हम लोग, तो आराम से यहाँ पे आप कंस्ट्रक्शन कर सकते हो। खुले डुले बेडरूम और वॉशरूम और छोटी सी पेंट्री के साथ आपको मिलता है रूफटॉप का एरिया। साथ में मिलता है आपको एक छोटा सा बार जो कि ओपन बार हम लोग लेके चले हैं। देखिए बार काउंटर यहाँ पे बना हुआ है, वो आपकी रिक्वायरमेंट है कि आप इसको किस तरह से यूज़ करते हो। हम लोग यहाँ पे एक छोटा सा बार काउंटर का प्रोविज़न लेके चले हैं। अगर आप यहाँ पे कोई अपना बारबेक्यू टाइप कभी यूज़ करना चाहते हो, छोटा गेट टुगेदर पार्टी करना चाहते हो, तो आराम से इस एरिया को अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हो दोस्तों।
I hope आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। हम लोग जल्दी मिलेंगे दोस्तों आपको एक और वीडियो के साथ, एक और घर के साथ। कोशिश करेंगे जितना हो सकता है हम लोग आपके रिक्वायरमेंट को पूरा करें। देखिए दोस्तों, यहाँ पे भी आपको काफ़ी अच्छी टाइल्स, फ्रंट एलिवेशन की टाइल्स का देखिए यूज़ मिलता है। काफ़ी अच्छे डिज़ाइनर टाइल्स यहाँ पे वॉल टाइल्स यूज़ की गई हैं और बाहर का एरिया।